नमस्कार राधे राधे, मैं सच्चे दानन सींग कुश्पा, इस संसार में परमात्मा द्वारा 84 लाख योनिया बनाई गई हैं, जिन में ईश्वर जीव को मनुस्योनी इस अभिप्राई से देता है, कि वह अपने बिवेक के द्वारा संसार के जीवन मृत्यू के चक्र से होकर परब्रम में बिलीन होकर मौक्ष को प्राप्त कर सके, इस संसार के सभी जीवों में बिवेक केवल मनुस्यो को ही प्राप्त है, बिवेक के द्वारा ही वह अपने कर्मों पर नियंतरन कर सकता है, जीव की पैंचान उसके कर्मों से होती है, मनुस्य संसार को अपनी इं प्राप्त करने में असफल होता है तब उसके अंदर क्रोध बढ़ जाता है क्रोध बढ़ जाने के कारण उसका बिवेग खत्म हो जाता है और बिवेग खत्म होने पर उसका बिनास होना सुरू हो जाता है इसलिए स्रीमद भगवत गीता में भगवान स्री कष्ण कहते हैं कि यदि सरीर त्यागने से पूर्व कोई मनुष्य अपनी इंद्रियों के बेग को सहन करने तथा इक्षा इवं क्रोध के बेग को रोकने में समर्थ हो जाता है तो वह संसार में सुखी रहे कर अंतमे मोक्ष को प्राप्त कर लेता है। जो भी वक्ति अपनी इंद्रियों को नियंतरित कर सुख कर्म करते हैं वे मानब जीवन के परम उद्देश को प्राप्त कर लेते हैं और जो बुरे कर्मों में लिप्त रहते हैं वे 84 लाख यूनियों के फेर में हमेशा फसे रहते हैं। गोषवामी श्री तुलसिदास दी ने श्री रामचरत मानश में कहा है कि सुब्ध अर्व असुव कर्म अनुहारी ईशदेह फ्ल हिरदय विचारी अर्थात सुर्पैण के ही अनुसर्द देता है। जो कर्म करता है वही फल पाता है। यही वह मंत्र है जिसे आत्म साथ करके हम अपने जीवन को सुगम एवं सार्थक बना सकते हैं। इसलिए कहा जाता है कि कर्म करते समय बहुत सावधानिक रखनी चाहिए, क्योंकि जैसा हम कर्म करते हैं, परमात्मा हमें बैसा ही फल देता है। 84 लाख यूनियों में सर्वस्रिष्ट मानव जीवन को सार्थक बनाने के लिए हमें सुब कर्म हमेशा करते रहना चाहिए। फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में तब तक आप सभी स्वस्त रहें, हस्ते रहें, मुस्कुराते रहें, जैस्री रादे रादे